आज हम बात करेंगे वेनेजुएला की जो की आप तक नोटबंदी की आग में धदक रहा था लेकिन अब लोगों की गुस्से और जवाब देही के डर ने वेनेजुएला की राश्टपती को इस फैसले को टालने पर मजबूर कर दिया बात करेंगे अमेरिका की इस बड़ी गलती की जिसका खामियाजा पूरा मिडलीस्ट चुका रहा है खबर स्मॉग और प्रदूशर जेल रहे चीन की भी करेंगे जहां हालात लगातार खराब हो रहे है और बात हम क्रिस्मस की भी करेंगे लेकिन सबसे पहले बात वेनिजुएला की जहां राश्ट्रपती मादरों ने एक हफ़ते पहले बोलिवर के बैन की घोशना की थी लेकिन 48 घंटे का वक्त और लोगों का सैयम जैसे ही खत्म हुआ राश्ट्रपती को अपने फैसले से कदम पीछे करने पड़े आर्थिक मंदी से जूचता एक देश जहां दाने दाने के लिए मोहतास थी जन्ता सरकार का एक फैसला और बेकाबू जन्ता का फूटा गुस्सा फिर तैह हुई जवाब देही और अब टेल गई नोट बंदी मैंने वेनेजुएला से माके तहट सौब बालिवर के साक्यूलेशन, कमर्शियलाजेशन और लीगल एक्टिविटी की मान्याता को दो जन्वरी 2017 तक बढ़ाने का फैसला किया है मैंने जुला के राश्पते निगोलस मादुरों ने एक हफते पहले की अपने एलान से ख़दम पीछे कर लिये 168 घंटे पहले इसी सीट पर सवार मादुरों ने देश के सबसे बड़ी करेंसी 100 बुलिवर को बंद करने का अलान किया था लेकिन नोट बंदी के बाद मचे हाहकार और बेकाबु जन्ता का गुस्सा देखकर मादुरों को अपना फैसला वापस लेना पड़ा और नोट बंदी के लिए दिये गए मैं 1048 घंटे की महलत को बढ़ा कर एक नई सीमा तै कर दी मैंने वेनिजुएला सीमा के तहट सौब बालिवर के साक्यूलेशन, कमर्शियलाजेशन और लिगल एक्टिविटी की मान्याता को दो जन्वरी 2017 तक बढ़ाने का फैसला किया है ठीक एक हफ्ते पहले ही 11 नॉंबर 2016 को दाने दाने को महताज विनुजरा में आर्थिक संकर से निपढ़ने के लिए राश्पते निकोलस मादुरो ने देश के सबसे बड़ी करंसी 100 बोलिवर को बंद करने का एलान कर दिया था लेकिन देश के हालात बेकाबू हो गए और सड़ को परहिंसा भड़क गई दरजनों दुकाने लूटी गई कई लोगों को जान तक गवानी पड़ी जिसके बाद हालात काबू में करने के लिए मादुरो को एक्सेंशन की याद आ गई दो जानुरी तक ब्रजील और कोलंबिया के साथ बॉर्डर को बंद रखने का फैसला किया गया है ताकि सुरक्षा इंतरजाम किये जा सके और हालात को संभाला जा सके वेनजुला के राजपती मादुरो ने देश में मचे हाहा कार कठी करा सीधे आउटर फोर्सेस पर फोर्ड दिया अपने समर्थकों की बीच एक रैली को संभोधित करते हुए मादुरो ने कहा कि बाहरी ताकत उन्हें रिक्टिमाइज करना चाहती हमें बाहरी ताकत सता रही है और इसलिए वेनजुला करन्सी के नए नोट हम तक नहीं आ पाए और मुझे ये कदम उठाना पड़ा माने खुद रात भर दिन भर और सुबह भी इस पर नज़र रखी परसेल बानुला कि टूंटना लूत वे तादाए ये कुह लूवा सहत है टोला इसलिए के सुबहेश ड्या हास Toddina है ऑुछ या लूचले, करते ऑ nyt pond dummy दरसल वेनुजुला की चंता कई दिनों से पैसो पैसो के लिए तरस रही है ना बिजली ना पानी दूद के पैकेट तक के लिए लोगों को बैक भर के करंसी देनी पड़ रही है अब क्रिस्मस और नया साल नजदीक आ रहा है ऐसी हालत में जब मादरों ने सबसे बड़ी करंसी ही बंद कर दी और महलत भी महस दो दिन की दी तो लोगों का गुस्सा फूट पड़ा हंगामा खड़ा हो गया और जवाब दही राश्पत्ती की तैय कर दी गई जब आप दही का फंदा जैसे ही मादरों के गले अटका तो बेकाबू होते हालात को काबू में करने के लिए मादरों ने रोल बैक का कदम उठाया और अब नोट बंदी की नई सीमा यानि दो जनुवरी दो हजार सत्तरा तैय हुई है लेखने वाली बात ये होगी कि ये नई लिमिट वेनिजुला की तस्वीर बदल पाएगी ये नहीं इंटरनेशनल टैस्क इंडिया 24-7 आप हैरान होंगे भारत में नोट बंदी का फैसला लिये जाने के एक महीने बाद वेनिजुला में भी नोट बंदी हुई लेकिन वहां के सरकार ने ये फैसला फिलहाल वापस ले लिया है जबकि भारत में नोट बंदी के बाद नियमों में थोड़ी बहुत धील के अलावा लोगों को कोई राहत नहीं मिली और भारत सरकार अपने फैसले पर कायम है आखिर दुनिया के दो देशों के बीच ऐसा अंतर क्यों है भारत में नोट बंदी का मामला संसत से लेकर सड़क तक गर्म है आम लोग परेशान हो रहे हैं इस पर जमकर राजनीती हो रही है पर फैसला वापस लिये जाने की कोई सुख बुगाहट भी नहीं है भारत में आठ नोवंबर को ये फैसला लिया गया जबकि वेनेजुएला में एक महिने बाद 11 दिसंबर को भारत की तिरह दुनिया का एक और देश नोट बंदी की मार्थ से परेशान हुआ पर वहाँ जल्द ही फैसले को एक्स्टेंशन देना पड़ा क्योंकि दोनों देशों में आम लोगों की प्रतिक्रियाओं में बड़ा अंतर है भारत में जहां लोग परिशानी झेल कर भी विरोध के लिए सड़कों पर नहीं दिखते यहां वे पक्षी पार्टियां ही विरोध की ये भूमिका निभा रही है वहीं वेनेजुएला में आम जन्ता ने सरकार के नोटबंदी के फैसले पर ना सिर्फ अपना तेज विरोध दर्ज किया बलकि सरकार की जवाब देही तै करने की दिशा में दबाव भी बनाया दुनिया के इन दो देशों में नोटबंदी के बाद के हालात में इतना अंतर क्यों ये जानना काफे दिल्चस्प है आईए अब आपको भारत और वेनेजुएला के भीच एकोनामिक और डेमोग्रेफिक फ्रंट पर जो अंतर है वो दिखाते हैं दरसल हिंदुस्तान से 15,000 किलोमेटर दूद साउथ अमेरिका कॉंटिनेंट में बसा है वेनेजुएला भारत की तरव वेनेजुएला में भी नोटबंदी का फैसला लिया गया लेकिन इसके बाद से वेनेजुएला के लोग कितने परेशान हुए इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि यहाँ पर दूद 13,000 रुपे लिटर एक अंडा 900 रुपे और एक किलो आटा 1350 रुपे में मिलने लगा लोगों के बीच इसको लेकर मार पीट तक की नौब अटा गई लोगों ने फैसले को जम कर कोसा वो सिर्फ 100 बलीवर ही ले रहे हैं जो एक पागलपन है ऐसे में समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें कम से कम भारत में फिलहाल तो ऐसे हालात नहीं है लोगों को रोजमर्रा की कामों में काफी परिशानी हो रही है पर कीमतों को लेकर यहां विनेजुएला जैसे हाल नहीं है फिर आखिर विनेजुएला की आर्थिक हालात इतने गंभीर क्यों हुए विनेजुएला की अर्थवेबस्था कच्चे तेल पर निर्भर है कच्चे तेल के दाम 100 डॉलर प्रती बेरल के उच्चत मस्तर से गिर कर 28 डॉलर तक पहुँच गए थे जिससे विनेजुएला को भारी आर्थिक नौकसान हुआ वहीं दो साल पहले तक विनेजुएला का कच्चे तेल का निर्याद 75 बिलियन डॉलर था जो अब कम होकर मातर 27 बिलियन डॉलर तक रहने का अनुमान है वहीं विनेजुएला की करंसी बुलिवर जिसकी एक साल पहले एक डॉलर की कीमत 175 बुलिवर थी वह अब बढ़कर 865 बुलिवर तक पहुँच गई है देश में राजनितिक और स्थिर्ता के चलते भी आर्थ विवस्था पर असर पड़ा है विपक्ष विनेजुएला के राष्टपती निकोलस मादुरो को हटाना चाहता है मादुरो ने बिगड़ते आर्थिक हालात के लिए विदेशी ताक्तों को जिम्यवार बता कर मई में देश में आपातकाल की घोशना भी की थी यही कारण है कि विनेजुएला को अपने नोटबंदी के फैसले को फिलहाल कुछ दिनों के लिए वापस लेना पड़ा जबकि भारत में अभी विनेजुएला जैसे हालात नहीं है दोनों देशों के बीच के कुछ आंकड़े देखिए भारत की जनसंख्या जहां करीब सवा अरब है वहीं विनेजुएला की जनसंख्या मातर साढ़े तीस लाक भारत में पुराने 500 और 1000 के नोट को बंद किया गया है जबकि विनेजुएला की सरगार ने देश में 100 बॉलिवर की करंसी को बंद किया था भारत की अर्थवेवस्ता विष्यों की तीसरी सबसे बड़ी अर्थवेवस्ता है जबकि वेनेजुएला की अर्थवेवस्ता ऐस وقت संकट के दौर से गुजर रही है इसके अलावा कुछ मामलों में दोनों देशों के हालात में समानताएं भी हैं जैसे मोदी सरकार ने इसे आतंकबाद और भ्रस्टाचार के खिलाफ जंग कहा लेकिन कई बैंकों के कर्मचारियों ने जंता तक पहुचने वाली करंसी भ्रस्टाचारियों के हाथों तक पहुचा दी उसी तरह विनेजुएला भी बैंकों में फैले भ्रस्टाचार से परेशान है विनेजुएला के राष्टपती के मताविक हाल में कराई गई हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन में ये उजागर हुआ था कि उसकी सौ बोलिवर की करंसी अर्बों की संख्या में अंतरराष्ट्रिय माफिया काटल ने कोलंबिया और ब्राजिल जैसे देशों में छिपा कर र और इतना दबाव बनाया कि राष्टपती मादरो को नोटबंदी के फैसले को महज एक हफते बाद ही वापस लेना पड़ा जबकि भारत में वेनेजुएला से कुछ अलग हाला थें साथी भारी परिशानी जहिलने के बावजूद लोगों ने इसका मुखर विरोध नहीं क वेनेजुएला में भारत की तर्च पर नोटबंदी की गई थी लेकिन दोनों देशों के हालात अलग-अलग है वेनेजुएला ओल रिज कंट्री है लेकिन क्रूट की अंतराष्टी कीमतों में भारी गिरावट से देश में एकनामिकर क्राइसिस पैदा हो गई है बोलिवर का मुल्य घटकर करीब 675 रुपे रह गया है वहीं डॉलर के मुकाबले बात करे तो एक डॉलर की कीमत तकरीबन पॉने 4000 बोलिवर पहुँच गई है इसके बाद 500, 2000 और 20,000 बोलिवर की नई करंसी जारी की थी लेकिन ये वक्त करंसी और वक्त पर पहुँच नही पहुच सके जिसे देश में सिती बेकाबू हो गई लोगों ने सैकडों दुकाने लूट ली वही आपको बता दे वेनेजुएला के बारे में जानकारी थोड़ी बहुत देते हैं वेनेजुएला दक्षन अमेरिकी देश है इस देश में कमिनिस्ट शाशन है मशूर कमिनिस्ट नेता ह्यूगो शावेज के बाद निकोलस मादरो यहां राश्ट पती है यहां पेट्रो 25,5 साल से तेल के दाम लगातार गिर रहे है अब एक लीटर पानी पेट्रोल से देर सोगुना महगा है और अब बात अमेरिका की उस गलती की जिसका खामियाजा पूरा मिडलीस्ट भुकत रहा है इराक सीरिया के हालात के लिए गुनेगार अमेरिका है ऐसा इसली कहा जा र जाना शाह सद्दाम हुसैन को इंटरो गेट करने वाले CIA इंड के पूर्वधिकारी ने अपनी बुक में ये खुलासा किया है सद्दाम ने पहले ही अमेरिका को चेतावनी दी थी कि इराक उससे नहीं समझ सकता देखे एर रिपोर्ट अमेरिका का इराक पर हमला और सद्दाम को मौग के घाट उतारना बड़ी भूलती इन सवालों के जवाब अमेरिकी सेंट्रल इंडिलिजेंस एजनसी CIA के पूर्व अधिकारी जॉन निक्सन ने अपनी नई किताब में दिये हैं निक्सन की बुक Debriefing the President, The Interrogation of Saddam Hussein में कुछ ऐसे वाक्यों का जिक्र किया गया है जिसने फिर से Saddam Hussein के अंजाम और अमेरिका की मन्शा पर सवाल खड़े कर दिये हैं CIA के पूर्व अधिकारी निक्सन की बुक जल्द ही बुक स्टॉल्स पर अवेलेबल होगी लेकिन उनकी इस किताब के कुछ ऐसे अंश सामने आये हैं जिनको पढ़कर लगता है कि इराक को चलाने और पूरे मदेपूरु में इस्तिर्था काइम करने के लिए ताना शाह सद्दाम हुसेन की ही जरूरत थी निकसन ने अपनी किताब में उस हकीकत को उके रहा है जिसे उन्होंने खुद जिया है यानि निकसन ने उस वक्त का जिक किताब में किया है जब ताना शाह सद्दाम को अमेरिका की गड़बंदन वाली सेना ने गिरफतार कर लिया था और हिरासत में उससे अमेरिकी खुफी आइजेंसी ने पूछताज की थी निक्सन सियाई की उस टीम का भी हिस्सा थे निक्सन की माना है तो व्यक्तिकत तोर पर वो सद्दाम को बुरा आदमी मानते हैं लेकिन उसका सम्मान भी करते हैं क्योंकि उसकी तानाशा सल्तनत के दौरान ना उसकी गद्दी बराचाई और ना ही इराक पर 2003 में सद्दाम की हुकूमत खत्त करने के लिए अमेरिका ने इराक पर हमला कर दिया था तब से लेकर आज तक ये मुद्दा विवदास्पत बना हुआ है कि क्या सद्दाम को वहां से हठा कर अमेरिका ने सही किया निकसन ने अपनी किताब में लिखा है कि सद्दाम हुसेन ने अमेरिका को चेताउनी दी थी कि इराक पर कबजा करना उसके लिए आसान नहीं होगा दूसरी और अमेरिकी सरकार और विशेशक्यों को एक काफी आसान काम लग रहा था निकसन ने लिखा है कि एक बार हिरासत के दौरान जब उन्होंने सद्दाम से पूछता की थी तो उन्होंने साब कहा था कि तुम इराक पर हमला कर सफल नहीं हो पाओगे इराक पर शासन करना आसान नहीं होगा बुक के मताबिक सद्दाम ने कहा कि अमेरिका इसकी जुबान और इसकी भाषा नहीं जानता इसका इतिहास भी नहीं पता अमेरिका को अरब का दिमाग भी पढ़ना नहीं आता निक्सन के मुताबिक 9-11 हमले में शामिल होने के आरोपों से सद्दाम ने सिरे से खारिज कर दिया था बलकि सद्दाम को उमीद थी कि हमले के बाद इराक और अमेरिका के रिष्टे सुधर जाएंगे और दोनुदेश मिलकर आतिंगवाद का खात्मा करेंगे किताब में निक्सन ने सद्दाम और इराक के हालात पर और भी बहुत कुछ लिखा है अपनी राय देतेवे निक्सन ने लिखा है कि उन्हें उस समय सद्दाम की बात पर यकीन नहीं हुआ था लेकिन अब उन्हें लगता है कि सद्दाम सही कह रहे थे उनका ये भी मानना है कि इराक जैसे कई समुदाई में बटे देश को सही तरह से चलाने के लिए सद्दाम जैसे क्रूर शासक की ही ज़रूरत थी निक्सन ने तो यहां तक लिखा है कि सद्दाम के राज में आईएस आईएस जैसे किसी आतंकवादी संगठन का उभरना और सफल हो पाना नामुम्किन था निक्सन की सबुक में और भी कई बड़े खुलासे हैं जिस पर अब इंटरनेशनल पॉलिटिक्स हावी हो रही है भेरहाल अब सबको अंसाजार है डिप्रिफिंग प्रेसिदेंट ने इंटरोगेशन अप सद्दाम हुसेन बाई जॉन निक्सन के मार्केट में आने का इंटरनेशनल देस्ट इंडिया 24-7